मौजूद हूँ मैं अलीगढ़ में। अलीगढ़ की अगर बात कही जाए तो इतिहास में अलीगढ़ का अपना अलग रुआब है। अलीगढ़ में ऐसी कई ऐतिहासिक इमारतें हैं जो देश ही नहीं विदेशों में भी प्रसिद्ध हैं। एशिया में अपना अलग रुआब रखने वाली यह अनन्ना हाउस की एक मस्जिद भी मौजूद है। इतिहास के साथ साथ केबीसी कौन बनेगा करोड़पति में भी इस मस्जिद को लेकर सवाल पूछा गया था। इस मस्जिद की खास बात क्या है और आखिर क्यों इसे अनन्ना हाउस की मस्जिद कहा जाता है, इन्हीं सारी बातों को जानने के लिए अब मैं मेरे साथ यहाँ पर कुछ लोग हैं जो मस्जिद के बारे में बताएंगे आखिर इस मस्जिद की क्या ख़ास बात है। आलीशान मस्जिद अपनी गुम्बदों के लिए अलग पहचान रखती है। इस मस्जिद में सौ से भी ज़्यादा गुम्बदें हैं, जिसकी वजह से ये एशिया में इकलौती एक पहली ऐसी मस्जिद है जो जिसमें सबसे ज़्यादा गुम्बदें बताई जाती हैं। यहाँ के कुछ लोग हैं और मौजूदा लोग भी यहाँ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे आखिर क्या कुछ खास है इस मस्जिद में। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मोहम्मद अब्दुल हफीज़ और मेरी पैदाइश यहीं इसी अनोना हाउस की है। इस मस्जिद की ख़ास बात यह है कि ये मस्जिद तकरीबन अब सौ साल पुरानी हो चुकी है और इस मस्जिद में एक सौ पाँच गुंबदें हैं, जिसकी वजह से ये जानी जाती है। जिसमें कि मैंने देखा नहीं है, लेकिन मैंने सुना है लोगों से कि इसके बारे में एबीसी में भी, केबीसी में भी जो है सवाल पूछा गया था, जिसमें कि कि भाई एशिया में कौन सी ऐसी मस्जिद है जिसमें सबसे ज़्यादा गुंबदें हैं, तो वो यही अनोना हाउस की मस्जिद है भाई।
मस्जिद के बारे में बताया जाता है खूबसूरती के साथ साथ मस्जिद अंडरग्राउंड होने की वजह से नाम अनन्ना हाउस रखा गया।
नहीं, ये जो अनोना हाउस रखा गया, ये ज़िला बुलंदशहर में एक गांव है अनोना और एक है गांव पहासू। ये दोनों जगह के जो नवाब थे वो आपस में रिलेशन में एक दूसरे के रिश्तेदार थे। जब उन्होंने वहाँ से यहाँ शहर इधर आकर अलीगढ़ में जगह ली तो उन्होंने अपनी अपनी जगहों का नाम उसी जगह के नाम पे रखा। अनोना हाउस अनोना के नाम पे रखा गया और पहासू के नाम पे पहासू हाउस रखा गया। तो ये नाम जो रखा गया ये वहाँ गांव की वजह से रखा गया। और इसमें एक ख़ास बात यह है कि इस मस्जिद में तहखाना है। तहखाने में जो है नमाज़ वमाज़ पढ़ी जाती है गर्मी में, तो माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा ठंडा एरिया रहता है वो, ठंडा मतलब एसी से भी ज़्यादा ठंडा रहता है वो।
तो ये मस्जिद का निर्माण जो कब कराया गया था, किसके द्वारा करवाया गया था?
ये जो मेरे वालिद साहब थे श्री मुजीब अली ख़ां, जो इनका दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में, वो दो हज़ार बाईस में उनका इंतकाल हो गया। उनकी परदादी ने इसको जो है तामीर कराया था। इस मस्जिद वक्फ़ वो बीबी रफ़ी उन्निसा के नाम से, वैसे ये वक्फ़ बोर्ड में भी दर्ज है, वक्फ़ बीबी रफ़ी उन्निसा के नाम से, और रफ़ी उन्निसा के नाम से ही ये जो है चला आ रहा है, उन्हीं के नाम पे है।
क्या नाम था उनका?
तो उनका भी इंतकाल जो है उन्नीस सौ साठ में या इकसठ में हुआ था। उससे ये?
तो कौन सी सन में बनवाई गई थी
तकरीबन तकरीबन इसको मुझे सही कंफर्म नहीं है, लेकिन ये है कि सौ साल इसको हो चुके हैं।
सौ साल हो चुके।
जी
और क्या ख़ास बात है, मस्जिद छोटी है लेकिन फिर भी एशिया में इस मस्जिद का अलग रुआब है, तो क्या कहना चाहेंगे इस मस्जिद को लेकर?
भाई, मस्जिद को लेकर बस यही है कि मस्जिद अलग पहचान बनाए हुए है और इसी की वजह से जो है अनौना हाउस की भी पहचान है और यहाँ के जितने लोग रहने वाले हैं सबकी पहचान जो है इस मस्जिद और इस अनौना हाउस की वजह से है। बहरहाल ये है कि इस मस्जिद को जो है थोड़ा बड़ा करने के लिए कोशिश की गई थी कि इसको तौसी कर ली जाए, क्योंकि योगी जी का कहना था कि भाई सड़कों पे नमाज़ ना हो, इसलिए जो है हमने इसको जो है थोड़ा सा आगे बढ़ा करके इसकी तामीर करना चाहिए, लेकिन कुछ लोगों की वजह से इस काम को रोक दिया गया। तो हमने रोक दिया, अभी काम रुका हुआ है। जब हमको प्रशासन से कोई अनुमति मिलेगी तो इसको फिर जो है हम बनाएंगे आगे, क्योंकि नमाज़ जो है ईद में, बकरा ईद में, जुमे में सड़कों पे हुआ करती है, तो उसको रोकने की वजह से हमने इसको जो है आगे बढ़ाने की कोशिश की है।
तो क्या पद है वैसे आप पर इस मस्जिद में, कौन सा पद है?
मैं इस अनौना हाउस का, इस मस्जिद का मुतवल्ली हूँ। मेरे फादर मुतवल्ली थे, उसके बाद में मैं हूँ और मेरे बड़े भाई हैं वो भी मुतवल्ली हैं, तो हम दोनों भाई देखते हैं।
कुछ और भी लोग मेरे साथ मौजूद हैं जो मस्जिद के पास रहते हैं। क्या नाम है आपका?
मोहम्मद अनस।
आप कहाँ रहते हैं?
अनौना हाउस में ही रहता हूँ।
मस्जिद के पास ही रहते हैं।
जी जी।
तो कैसा लगता है मस्जिद के पास रहने में, क्या है कुछ खास बात बताइए।
ये बुज़ुर्ग लोग आते रहते हैं, हकीम कलीमुल्लाह साहब की वजह से भी जानी जाती है मस्जिद और लोगों को आना जाना रहता है, बहुत सुकून महसूस होता इस मस्जिद में नमाज़ पढ़ने से।
ऐतिहासिक मस्जिद बताई जाती है, आप बताइए क्या कहना चाहेंगे इस मस्जिद को लेकर?
देखिए, इस मस्जिद की बड़ी खूबियाँ हैं और बुज़ुर्ग दीन आते रहते हैं। काफ़ी हकीम हकीम साहब के यहाँ यहाँ पे बहुत लोग आते हैं और काफ़ी लोग नमाज़ पढ़ते हैं। बराबर में कोर्ट है, यहाँ पे सिविल कोर्ट है। सिविल कोर्ट के लोग सब यहीं नमाज़ पढ़ते हैं और ज़ोहर में जुमे में तो बहुत जगह भी नहीं रहती यहाँ पे यहाँ पे इसलिए इसकी तवज्जो हो जाए, इसकी बनने के लिए अगर परमिशन मिल जाए तो एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक काम होगा इसके लिए।
मस्जिद गुम्बदों के लिए पहचानी जाती है, तो कैसा महसूस करते हैं एक ऐसी मस्जिद आपके पास मौजूद है जो एशिया में अपना अलग रुआब रखती है, गुम्बदें सबसे ज़्यादा हैं, तो क्या कहना चाहेंगे गुम्बदों को लेकर?
ये गुम्बद तो एक ऐतिहासिक है ही है। के बी सी में भी इसके लिए बारे में हमने सुना है, कई बार पेपरों में भी आया है उसके लिए। लेकिन जो गुम्बद हैं वो तो अपने बरकरार ही है। तो गुम्बद अगर उसकी बड़ा हो जाएगी, मस्जिद बड़ी हो जाएगी तो उसमें गुम्बद पे कोई असर नहीं पड़ेगा उसका, लेकिन लोगों को आसानी बहुत हो जाएगी।
कुछ और भी लोग मेरे साथ मौजूद हैं, ऐतिहासिक मस्जिद में नमाज़ पढ़ते हैं, तो कैसा लगता है ऐतिहासिक मस्जिद है, नमाज़ पढ़ते हैं आप लोग, क्या कहना चाहेंगे?
नमाज़ पढ़ते हैं तो सुकून मिलता है बहुत, माशाअल्लाह बहुत अच्छी मस्जिद है ये और इसमें इसका एक अलग ही मुकाम है।
ये तो एशिया में इसका मुकाम है माशाअल्लाह, और के बी सी में भी इसका आ चुका है। तो ये मस्जिद तो बहुत मशहूर है, अच्छी मस्जिद है।
देखिए, ये थी मस्जिद के पास की आवाम और यहाँ के मुतवल्ली, उनके द्वारा साफ तौर पर बताया गया है मस्जिद अपनी मीनारों के लिए प्रसिद्ध है। आसपास यहाँ बुजुर्गान दीन आया करते हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।